तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा जिसके थ्रू आप अपने फ़ोन से बहुत सारे मैसेज को एक ही टाइम एक ही समय में आसानी से अपने फ़ोन से किसी भी पर्सन के फ़ोन में सेंड कर सकते हैं। और गाइस जब भी आप इन मैसेज को अपने फ़ोन से दूसरे फ़ोन में सेंड करेंगे तो गाइस आपके फ़ोन का मोबाइल नंबर यहाँ पर सेंड नहीं होने वाला है। और गाइस ये मैसेज जिस पर्सन के फ़ोन में जाएंगे उन मैसेज को वो पर्सन रीड करेगा, उन्हें पढ़ेगा, तो गाइस उसे कुछ ऐसा एहसास यानी फील होगा कि ये सारे मैसेज किसी कंपनी फ्लिपकार्ट, अमेजोन जैसे बहुत सारी कंपनियों से उसके फ़ोन में आ रहे हैं। इस एप्लीकेशन का यूज़ आपको बिल्कुल गलत यूज़ नहीं करना है, वरना आपके साथ कुछ गलत हो सकता है।
रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
So hey guys, I am Sahil and you watching Sahil Tech Talk YouTube channel. तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस आप लोग चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि गाइस आपको यहाँ पर ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स एंड बहुत सारे एप्लीकेशंस के रिव्यू की वीडियोस मिलती रहती हैं। तो गाइस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस इस एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में नहीं देने वाला हूं, बल्कि आपको अपने फोन के क्रोम ब्राउजर को ओपन करके वहां पर आपको सर्च करना है bombitup APK download, उसके बाद सर्च कर देना है। अब गाइस जैसे ही आप लोग वहां पर इतना टाइप करके सर्च करते हैं तो bombitup की जो पहली वेबसाइट है इसे आपको क्लिक करके ओपन करना है। अब गाइस जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट को अपने फोन में ओपन करते हैं तो गाइस आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइस सिंपल सा आपको डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब गाइस जैसे ही आप लोग डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो गाइस ये एप्लीकेशन आपके फोन में डाउनलोड हो जाएगी। एप्लीकेशन आपके फोन में जैसे ही डाउनलोड हो जाती है उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इस ऐप को अपने फोन में ओपन कर लेना है। अब गाइस जैसे ही आप लोग इस एप्लीकेशन को अपने फोन में ओपन करते हैं तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यानी सिंपल सा इंटरफेस शो होता है। तो गाइस आपको इस एप्लीकेशन के थ्रू अपने फ्रेंड या किसी भी पर्सन के पास मैसेज को सेंड करने के लिए सिंपल सा आपको उसके मोबाइल नंबर को यहाँ पर इंटर कर देना है। तो गाइस मैंने यहाँ पर अपना एक दूसरा नंबर इंटर कर दिया है जिसमें मुझे बहुत सारे मैसेज को अभी सेंड करना है। तो गाइस आपको यहाँ पर नीचे की ओर एक ऑप्शन मिल जाएगा काउंट का। तो गाइस आपको काउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको वहां पर टाइप करना है जितने भी मैसेज आपको सेंड करने हैं वो सभी आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिल जाता है डिले का। तो गाइस डिले के ऑप्शन पर क्लिक करना है और गाइस आपको यहाँ पर उतने सेकंड सेट कर लेने हैं जितने मैसेज आपको एक मैसेज के बाद दूसरा मैसेज को सेंड करना है। तो गाइस मैं यहाँ पर टू सेकंड्स को सेट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की ओर एक ऑप्शन मिल जाएगा बॉम्बर का। तो गाइस आपको सिंपल सा बॉम्बर के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो गाइस ये सारे मैसेज उस नंबर पर जाना स्टार्ट हो चुके हैं। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर दो फोन्स हैं और इस फोन से इस फोन में ये सारे मैसेज जाना शुरू हो गए हैं। तो इस तरह से आप भी किसी भी पर्सन के फोन में बहुत सारे मैसेज को अपने फोन से सेंड कर सकते हैं। लेकिन गाइज यहाँ पर बात की जाए कि आपके ही फोन में बहुत सारे मैसेज इसी एप्लीकेशन का यूज करके कोई दूसरा बंदा आपके फोन में सेंड कर रहा है तो गाइज आप लोग किस तरह से सेफ हो सकते हैं। तो गाइज इसके लिए आपको नीचे की ओर एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोटेक्ट मी का। तो गाइज सिंपल सा आपको प्रोटेक्ट मी के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
अब गाइस जैसे ही आप लोग प्रोटेक्ट मी के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है और गाइस आपको यहाँ पर अपने नाम को भी इंटर करना है। नाम एंड मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद जैसे ही आप लोग अपने फोन में सबमिट करते हैं तो गाइस आपका मोबाइल नंबर प्रोटेक्ट हो जाएगा। और, और गाइस जब भी कोई पर्सन इस एप्लीकेशन का यूज करके आपके फोन में बहुत सारे मैसेज को सेंड करना चाहेगा तो गाइस वो किसी भी मैसेज को आपके फोन में सेंड नहीं कर पाएगा। तो गाइस इस तरह से आप भी अपने फोन में इस सेटिंग को करके अपने आप को सेव कर सकते हैं। तो कैसे लगी इंटरेस्टिंग सी एप्लीकेशन? अगर गाइस वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने यार दोस्तों में शेयर करें और गाइस अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।